Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? तो आज बनाएँगे हम बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही जल्दी बिना मेहनत के फटाफट बनने वाली ये tasty सी recipe. अगर आपको फटाफट कुछ बनाना है या टी टाइम के लिए इवनिंग स्नैक्स आप तैयार करने हैं, ब्रेकफास्ट तैयार करना है, सुबह का बच्चों को लंच तैयार करना है, तो ये recipe परफेक्ट है आपके लिए। हेल्दी भी है, tasty भी है। साथ ही इसमें आपको ना कुछ घोलना है ना कुछ उबालना है, फटाफट से तैयार हो जाती है ये recipe. तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ मैंने ले लिए हैं आलू, लगभग आधा किलो आलू हैं जिनको छील लिया है, पानी में डिप कर लिया है। और अब इनको हम ग्रेट करेंगे। तो ग्रेट करते वक्त ध्यान रखना है आपको कि इसको लंबे लंबे लच्छे में ग्रेट करना है, तो इसलिए आपको लंबे लंबे लच्छे करने हैं, इस तरीके से नहीं ग्रेट करना है। सारे आलूओं को ग्रेट कर लेंगे पानी में। फिर इन्हें अच्छे से मसल के चार से पाँच बार धोएँगे जब तक कि इसमें साफ़ पानी नहीं आ जाएगा बिल्कुल। तो आलूओं को बहुत अच्छे से साफ़ करके मसल के धोना है हमें। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल साफ़ पानी आ गया है आलूओं में। और अब इनको हम निचोड़ लेंगे अच्छे से। इसमें बिल्कुल भी जितनी ताकत है आपके हाथों में, जितना आप निचोड़ सकते हैं, तो इसमें बिल्कुल भी पानी मॉइस्चर ना रहे। इस तरीके से सारे आलूओं को आप निचोड़ लें। इससे आपका जो नाश्ता बनेगा वो क्रिस्पी बनेगा। तो अब मैंने सारे आलू जो हैं अच्छे से निचोड़ लिए हैं, बिल्कुल देख सकते हैं ड्राई कर दिए हैं। तो लच्छेदार आलू हमारे तैयार हैं ये। और अब इसमें डालेंगे हम हरा धनिया, हरी मिर्च डालेंगे, तीन से चार कट करके हरी मिर्च डाल दी है मैंने। और अब थोड़ी सी अदरक डाल दी है बारीक कट करके, आप ग्रेट करके भी डाल सकते हैं। और अब डाल देंगे इसमें हम जीरा, आधी छोटी चम्मच जीरा डाल दिया है मैंने। थोड़ा सा आमचूर पाउडर डाल दिया है, थोड़ा सा धनिया डाल दिया है, गरम मसाला डालेंगे और इसको मिक्स करेंगे। मिक्स करने से पहले इसमें नमक भी मिला लेंगे। नमक मिला के अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। तो नमक को टेस्ट के हिसाब से डालें, आप जैसा नमक खाते हैं कम ज़्यादा उसी हिसाब से नमक डालें। तो हल्के हाथों से इसे हमें मिक्स करना है। अगर आप टाइट हाथों से मिक्स करेंगे तो इसमें फिर मॉइस्चर आ जाएगा, फिर पानी इसमें से आ जाएगा। तो अब इसको हल्के हाथ से मिक्स कर देना है इस तरह से। तो फ्रेंड्स, अगर आप channel पे पहली बार आए हैं या अभी तक आपने channel subscribe नहीं किया है तो please subscribe कर लें, बेल आइकन ऑन कर लें ताकि नोटिफिकेशन आपको मिले और आप मेरी वीडियोस देख पाएँ। मेरे channel पे एक नई वीडियो डेली आती है और कोशिश करती हूँ कि वीडियो अच्छी हो। अब इसको हम मिक्स करके अच्छे से आप देख सकते हैं अभी भी लच्छे हमारे अलग-अलग हैं, बहुत ही लच्छेदार हमारा नाश्ता क्रिस्पी तैयार होगा। अब इसको हम कवर करके 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। तो 10 मिनट बाद आप देखेंगे तो इसमें हल्का सा मॉइस्चर होगा।
तो नमक डालने का यही मतलब था कि नमक डाल के अगर आप छोड़ देते हैं आलूओं को तो, तो इसमें हल्का फुल्का जो मॉइस्चर आएगा वो आ जाएगा। और अब इसमें हम ऐड करेंगे गेहूँ का आटा लिया है मैंने आधी कटोरी, लगभग पचास से पचहत्तर ग्राम ये आटा होगा। तो थोड़ा थोड़ा करके इसमें हम डालेंगे। तो यहाँ मैं कोई बेसन, सूजी, मैदा यूज नहीं कर रही हूँ, हेल्दी नाश्ता बना रहे हैं तो इसलिए गेहूँ का आटा हम यूज कर रहे हैं। तो अभी भी इसको हल्के हाथ से मिक्स करना है, हमने आटे को भी मिक्स करना है हल्के हाथ से, बहुत ज़्यादा टाइट नहीं करना है ताकि हमारे लच्छे जो हैं वो अलग अलग रहें। तो इस तरीके से आपको मिक्स कर लेना है। तो आलूओं को जब आप ग्रेट करें तो पानी के अंदर ही ग्रेट करें ताकि ये काले ना पड़े और अच्छे से धो लें ताकि आपका नाश्ता क्रिस्पी तैयार हो। इस तरीके से बाइंड अप करके देख लें, अगर ये अच्छे से गोला बन रहा है तो इसका मतलब है आपका जो है वो बैटर जो परफेक्ट है बिल्कुल। अब इसमें आटा मिलाने की कोई ज़रूरत नहीं है। ज़्यादा आटा मिलाएंगे तो आटे का स्वाद आएगा, आलू का स्वाद नहीं आएगा, इसलिए आटा हमने बिल्कुल परफेक्ट क्वांटिटी में मिलाया है। ऐसे ही मैं ये सारी टिक्की सी बना के तैयार कर लूँगी। शेप अपने हिसाब से दे सकते हैं, लेकिन इस शेप में आपकी ये जो लच्छे हैं वो अच्छे से दिखते भी हैं और अच्छे से फ्राई भी हो जाते हैं, कच्चे भी रहने का कोई चांस नहीं रहता है अगर आप टिक्की की शेप देते हैं तो। तो इस तरीके से आप मैंने सारे ये देख सकते हैं कटलेट तैयार कर लिए हैं। फ्राई करते वक्त आपका ऑयल बहुत अच्छे से गर्म होना चाहिए। ऑयल को अच्छे से गर्म करके फिर आप गैस को मीडियम पे सेट कर लें। इससे आपका नाश्ता जो है ऊपर से जलेगा भी नहीं और अंदर से कच्चा भी नहीं होगा। और तेल अच्छे से गर्म हो चुका है, इसलिए आपके जो ये कटलेट है वो बहुत ही अच्छे से फ्राई हो जाएंगे। तो अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करके बताएं कि रेसिपी कैसी लगी है। साथ ही channel को subscribe भी कर लें। और इनको उलट पलट के अच्छे से हम सेक लेंगे। तो आप देख सकते हैं बहुत ही प्यारा कलर आया है और लच्छेदार क्रिस्पी करारा हमारा नाश्ता जो है वो तैयार हो जाता है। बहुत जल्दी तैयार होता है। इसमें आपको ना आलू उबालने का झंझट है, ना ही कुछ गूंदना है, ना ही कुछ घोलना है। इंस्टेंटली आप बच्चों का लंच बॉक्स हो या फिर इवनिंग स्नैक्स हो या ब्रेकफास्ट हो, ये तैयार कर सकते हैं। तो इस तरह से उलट पलट के इनको गोल्डन ब्राउन कर लेंगे अच्छे से। ये आप देख सकते हैं क्रिस्पी हो चुके हैं, दिखने में ही बहुत क्रिस्पी लग रहे हैं। इतने ही क्रिस्पी और tasty हमारे ये स्नैक्स तैयार हो जाते हैं। तो ये हमारे कच्चे आलू और गेहूं के आटे का नाश्ता जो है वो तैयार है। साथ में ये ग्रीन चटनी बनाई है मैंने, तो ज़रूर ट्राई करें इस रेसिपी को। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में अच्छी सी रेसिपी के साथ। Bye bye, take care.